Hello friends, welcome to India once again. आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा एसबीआई ने जो रिसेंटली वैकेंसी निकाली है sbi apprentice के नाम से, उसके बारे में। ये जो वैकेंसी है sbi apprentice, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये परमानेंट जॉब नहीं होगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में। इसमें आपको इंटर्नशिप कराई जाएगी। जैसे कि आप इंटर्नशिप करते हो किसी भी कंपनी में, एक्सपीरियंस लेते हो वहाँ पे, उसी प्रकार से एसबीआई ने भी इस बार sbi apprentice के नाम से ये वैकेंसी निकाली है, जिसमें आपको सिर्फ इंटर्नशिप कराई जाएगी, अप्रेंटिसशिप करवाई जाएगी। और इसमें साफ साफ यहाँ पे लिखा हुआ भी है, जो कि आप देख सकते हो। यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है engagement of the apprentice under the apprentice act 1961। तो यहाँ पे ओनली एज ए apprentice आपको ज्वाइन करवाया जाएगा और इसकी ड्यूरेशन सिर्फ तीन साल होगी। तो ये एक बहुत ही बड़ी बात है। तो यहाँ पे आपको अब डिसाइड करना होगा कि क्या आपको ये ज्वाइन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो इस वीडियो में आपको सब कुछ बताऊंगा, सारे डाउट्स आपके क्लियर करूंगा। आप बने रहिए इसी वीडियो में हमारे साथ। अब सबसे पहले बात आती है यहाँ पे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन यहाँ पे स्टार्ट हो चुके हैं बीस ग्यारह दो हज़ार बीस से दस बारह दो हज़ार बीस, यानी कि बीस नवंबर परसों से यहाँ पे रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं और दस दिसंबर तक यहाँ पे रजिस्ट्रेशन चलेंगे। और ऑनलाइन एग्जामिनेशन यहाँ पे जनवरी 2021 दिया हुआ है। जनवरी 2021 में एग्जाम होगा। डेट अभी तक फिक्स नहीं हुई है, लेकिन मंथ फिक्स हो चुका है। जनवरी 2021 में यहाँ पे एग्जाम होगा। तो एग्जाम काफ़ी करीब आ चुका है। तो आगे हम बात करेंगे यहाँ पे कि ऑनलाइन एप्लीकेशन आप कहाँ से कर सकते हो। तो यहाँ पे पांच वेबसाइट्स के लिंक यहाँ पे दिए गए हैं। ये वाले पांच वेबसाइट्स के लिंक आप साफ साफ देख सकते हो। यहाँ पे जाके आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। और सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता देता हूँ, जैसे ही कोई भी वैकेंसी आती है तो स्कैमर्स एक्टिव हो जाते हैं और फेक लिंक काफ़ी यहाँ पे जनरेट कर देते हैं। तो यहाँ पे ये जो पांच लिंक दिए हुए हैं, आप इन्हीं लिंक पे जाके, इन्हीं वेबसाइट्स पे जाके आप यहाँ पे फॉर्म फिलअप करें, जिससे कि आपके साथ में कोई भी फ्रॉड ना हो। ये सबसे बड़ी ध्यान रखने वाली बात होगी, क्योंकि जैसे ही कोई भी वैकेंसी आती है ऑनलाइन फॉर्म जिसमें भरे जाते हैं, वहाँ पे स्कैमर्स एक्टिव हो जाते हैं। और वहाँ पे अगर आप स्कैमर्स की किसी साइट पे आप गलती से भी चले जा, जाते हैं तो वहाँ पे आप फ़ीस भी भर देते हैं और लेकिन आपको फिर कोई भी नोटिफिकेशन उसके बारे में नहीं मिलता है। और जब तक आप उसके बारे में इंक्वायरी करते हो तब तक बहुत देर तो हो चुकी होती है। तो ये सबसे ध्यान देने योग्य बात है। पांच वेबसाइट्स के लिंक यहाँ पे क्लियरली दिए गए हैं। इन पांचों वेबसाइट के लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। वहाँ पे जाके भी आप इन साइट्स पे डायरेक्ट जा सकते हैं और अपना ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, जो कि ऑलरेडी शुरू हो चुका है। तो फ्रेंड्स ये बात आप ध्यान रखें। तो अब आगे हम बात करते हैं यहाँ पे वैकेंसीज़ की। तो यहाँ पे स्टेट वाइज ऑलरेडी वैकेंसीज़ यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट कर दी गई है इस बार एसबीआई ने। ये जो जॉब है वो, ये जो एग्ज़ाम होगा वो क्लरिकल बेस पे ही होगा, थोड़ा इसमें लेवल कम रहेगा, लेकिन बाकी सारे जो रूल्स है वो क्लर्क वाले ही फॉलो किए जाएंगे। और आपको बैंक में अटैच किया जाएगा तो वहाँ पे आपका काम भी क्लर्क वाला ही रहेगा, तो वही एक्सपीरियंस आपको मिलेगा। तो यहाँ पे स्टेट वाइज यहाँ पे बांट दी गई है टोटल सीट यहाँ पे।
तो यहाँ पे टोटल जो वैकेंसी है वो आप देख सकते हो, काफ़ी है। यहाँ पे 8500 वैकेंसी अभी यहाँ पे आई है। तो ये काफ़ी अच्छी मात्रा में वैकेंसी आई है, जो कि बहुत अच्छी बात है। यहाँ पे आपके लिए बहुत ही ज़्यादा स्कोप यहाँ पे दिया गया है। तो अब हम बात करते हैं आगे यहाँ पे। तो यहाँ पे स्टेट में भी डिस्ट्रिक्ट वाइज सीट को यहाँ पे बांट दिया गया है। तो इसमें हमें फ़ायदा ये होगा कि अगर आप इसमें सेलेक्ट होते हो तो आप जिस डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हो वहाँ पे नियरेस्ट एसबीआई बैंक में आपको अटैच किया जाएगा और वहाँ पे आपको ये अप्रेंटिसशिप आपकी कंप्लीट करवाई जाएगी, जो कि तीन साल की होगी। तो ये एक अच्छी बात है, आपको कहीं दूसरी जगह नहीं जाना पड़ेगा। आप अपने ही डिस्ट्रिक्ट में रह के और नियरेस्ट एसबीआई बैंक में जहाँ पे भी पॉसिबल होगा, जहाँ पे भी नियरेस्ट आपके एसबीआई बैंक में वैकेंसी होगी वहाँ पे आपको अटैच किया जाएगा, वहाँ पे आपको इंगेज किया जाएगा एक अप्रेंटिस और आपको यहाँ पे अच्छा खासा एक्सपीरियंस यहाँ पे आपको मिल जाएगा, जो कि तीन साल का होगा। बहुत ही बढ़िया ये मैं मानता हूँ जो कि एसबीआई ने निकाला है। प्राइवेट बैंक अभी भी करवाते हैं, इंटर्नशिप करवाते हैं, लेकिन एसबीआई बैंक ने ये पहली बार निकाला है, जो कि अच्छी बात है। अब आगे हम इसमें बात करें अगर, तो यहाँ पे सभी स्टेट की यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट वाइज सीट डिस्ट्रीब्यूट कर दी गई है। अब बात आती है एज की, तो यहाँ पे इकतीस अक्टूबर 2020 को आपकी एज मिनिमम 20 साल और मैक्सिमम 28 साल होनी चाहिए, जो कि यहाँ पे साफ साफ मेंशन है। और साथ ही एज रिलैक्सेशन के लिए यहाँ पे गवर्नमेंट के रूल फॉलो किए जाएंगे। तो ये यहाँ पे एज के रिगार्डिंग जो कि सारे रूल्स एज पर क्लरिकल यहाँ पे फॉलो हो रहे हैं। और अब बात करते हैं यहाँ पे reservation for person with disabilities, तो रिजर्वेशन भी यहाँ पे एज पर गवर्नमेंट के रूल्स ही फॉलो किए जाएंगे। और अब बात करते हैं यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन में यहाँ पे ग्रेजुएशन दिया गया है, आप देख सकते हो, graduation from a recognised university और इंस्टीट्यूट। और साथ ही ड्यूरेशन है वो तीन साल की है इस जॉब की, जो मैंने आपको बताया था पहले भी, तीन साल की ड्यूरेशन रहेगी और ये तीन साल यहाँ पे बढ़ाए भी नहीं जाएंगे। साथ ही इस ट्रेनिंग में आपको स्टाइपेंड भी मिलेगा, जो कि पहले साल आपको पंद्रह हज़ार रुपये मिलेंगे पर मंथ, दूसरे साल आपको सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ मिलेंगे और तीसरे साल आपको उन्नीस हज़ार पर मंथ मिलेंगे, जो कि एक अच्छी सैलरी है अगर ट्रेनिंग को कंसीडर किया जाए तो। और साथ ही मैं आपको बता दूं कि जो इसके अलावा ये जो स्टाइपेंड है, इसके अलावा यहाँ पे कोई भी एक्स्ट्रा allowance नहीं दिए जाएंगे, जो कि यहाँ पे साफ लिखा गया the apprentice are not eligible for any other allowance और बेनिफिट्स। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखें पहले ही कि जो स्टाइपेंड मिलेगा उसके अलावा यहाँ पे आपको कोई भी allowance नहीं दिया जाएगा, क्योंकि ये कोई परमानेंट जॉब नहीं है एसबीआई बैंक में, बस यही रीज़न है।
लेकिन अगर आप यहाँ पे ज्वाइन करना चाहते हो तो ये एक अच्छी बात है, क्योंकि आपको कहीं और यहाँ पे नहीं जाना पड़ेगा। आप जहाँ पे हो उसी से नियरेस्ट जहाँ पे वैकेंसी खाली होगी वहाँ पे आपको पोस्टिंग दी जाएगी। साथ ही सिलेक्शन प्रोसेस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे दो टेस्ट होंगे, ऑनलाइन रिटन टेस्ट और टेस्ट ऑफ लोकल लैंग्वेज। तो ऑनलाइन रिटन टेस्ट जो है वो क्लरिकल वाला ही पैटर्न यहाँ पे रहेगा, जिसमें चार यहाँ पे सब्जेक्ट्स है, पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन होंगे, पच्चीस मार्क्स के, टोटल सौ क्वेश्चन सौ मार्क्स और एक घंटे का टाइम यहाँ पे रहेगा। तो जो पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन होंगे वो general finance financial awareness, general English, quantitative aptitude, reasoning ability and computer aptitude. तो ये यहाँ पे एग्ज़ाम पैटर्न रहेगा। और एग्ज़ाम सेंटर्स की यहाँ पे बात करें तो एग्ज़ाम सेंटर्स वही होंगे जो कि नॉर्मली होते हैं सभी एग्जामिनेशन के लिए जो एसबीआई करवाता है। आपके नियरेस्ट यहाँ पे मिल जाएगा, क्योंकि काफ़ी यहाँ पे एग्ज़ाम सेंटर्स अवेलेबल हैं। और अब मैं यहाँ पे बात करूँगा टेस्ट ऑफ लोकल लैंग्वेज के बारे में। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि जो आपके जो टेंथ और ट्वेल्थ में जो ऑप्शनल सब्जेक्ट अगर आपका लोकल लैंग्वेज नहीं था तो आपको यहाँ पे लोकल लैंग्वेज का टेस्ट देना पड़ेगा। अगर आपके टेंथ और ट्वेल्थ में अगर ऑप्शनल सब्जेक्ट के रूप में आपके स्टेट की आपकी लोकल लैंग्वेज थी तो आपको लोकल लैंग्वेज का टेस्ट नहीं देना पड़ेगा। तो और आप अपने स्टेट की लोकल लैंग्वेज आप यहाँ पे चेक भी कर सकते हो, जो कि यहाँ पे ऑलरेडी इन्होंने मेंशन किया है। ये देखिए यहाँ पे स्टेट वाइज इन्होंने लैंग्वेज यहाँ पे बताया। गुजरात के लिए गुजराती है, आंध्र प्रदेश के लिए तेलुगु और उर्दू है। इस प्रकार सभी स्टेट्स के लिए यहाँ पे ऑलरेडी लोकल लैंग्वेज मेंशन है। राजस्थान के लिए यहाँ पे हिंदी है। तो अगर ये सब्जेक्ट आपके टेंथ और ट्वेल्थ में अगर ऑप्शनल सब्जेक्ट के रूप में था तो आपको लोकल लैंग्वेज का टेस्ट नहीं देना पड़ेगा, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। मैं आपको दिखा देता हूँ। Candidates who produce 10th 12th standard marksheet certificate evidence having studied the specified opted local language will not be required to undergo the language test. ठीक है, और जिन स्टूडेंट ने टेंथ और ट्वेल्थ में लोकल लैंग्वेज ऑप्शनल सब्जेक्ट के रूप में यहाँ पे नहीं लिया था उनको यहाँ पे टेस्ट देना पड़ेगा। तो ये यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात है। अगर आपके स्टेट की लैंग्वेज अगर आपके टेंथ और ट्वेल्थ में एज ऑप्शनल सब्जेक्ट थी तो आपको यहाँ पे लोकल लैंग्वेज का टेस्ट नहीं देना पड़ेगा। अब बात आती है यहाँ पे वेटिंग लिस्ट की। तो यहाँ पे वेटिंग लिस्ट भी मेंटेन की जाएगी, जिसका पीरियड होगा एक साल। यहाँ पे इस एग्ज़ाम के बाद में एक साल के लिए वेटिंग लिस्ट को मेंटेन किया जाएगा। अगर कोई भी कैंडिडेट जो सिलेक्टेड है और आप बाद में जाके डिस्क्वालीफाई होता है तो यहाँ पे वेटिंग लिस्ट में से आपको चांस मिल सकता है, जो कि एक अच्छी बात है। साथ ही यहाँ पे फ़ीस जो होगी रजिस्ट्रेशन के लिए वो तीन सौ रुपये होगी जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए। साथ ही एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी के लिए यहाँ पे कोई भी फीस नहीं होगी, जो कि नॉन रिफंडेबल होगी, जो कि यहाँ पे साफ साफ लिखा गया है। अब हम यहाँ पे बात करेंगे, ये जो एस बी आई ने क्लियरली यहाँ पे मेंशन कर दिया है, इसको आप पढ़ लीजिए। SBI shall have no obligation to offer regular employment to apprentice during and or after the completion of the apprenticeship period. After completion of apprentice period, candidate will be relieved from the respective work area. यानी कि यहाँ पे एसबीआई ने साफ साफ लिख दिया है कि एसबीआई परमानेंट जॉब देने के लिए बाध्य नहीं होगा। एक बार ये अप्रेंटिसशिप का पीरियड आपका ख़त्म हो जाएगा तीन साल का, उसके बाद में आपको वहाँ से रिलीव कर दिया जाएगा, आपको परमानेंट जॉब नहीं दी जाएगी। ये यहाँ पे क्लियरली लिख दिया है, तो आप इसको क्लियरली पढ़ लें। तो फ्रेंड्स, यही एक सबसे इम्पोर्टेंट बात है इसमें, जो कि आपको सोचने में मजबूर करता है कि आपको ये ज्वाइन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपने रिसेंटली अगर ग्रेजुएशन कंप्लीट की है और आप तैयारी कर रहे हैं तो आप इस अप्रेंटिस को ज्वाइन मत करिए, क्योंकि ये नॉर्मल जॉब की तरह ही होगा as a S B I clerk, जो कि पूरे दिन आपको बैंक की टाइमिंग के अकॉर्डिंग ही आपको यहाँ पे जॉब करनी होगी। तो अगर आप इसको ज्वाइन करते हो तो उसके बाद में आप स्टडी पे फुल टाइम फोकस नहीं कर पाओगे। और मैं मैं ये जॉब उन लोगों को सजेस्ट करूँगा जो लोग काफ़ी सालों से प्रिपरेशन कर रहे हैं और उनको अब फाइनेंस फाइनेंशियल थोड़ा रिक्वायरमेंट है, तो वो लोग इस इसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो उनके लिए ये बहुत ही अच्छा मौका भी है, क्योंकि यहाँ पे एक्सपीरियंस मिलेगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का तीन साल के लिए, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। तो मैं उन लोगों को यहाँ पे सजेस्ट करता हूँ जिनको फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट है, वो इनको इस अप्रेंटिसशिप को ज़रूर ज्वाइन करें, क्योंकि यहाँ पे एक अच्छा स्टाइपेंड भी यहाँ पे मिल रहा है, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। और साथ ही आपको एक्सपीरियंस भी यहाँ पे मिल जाएगा। और जिन्होंने रिसेंटली अभी ग्रेजुएशन कंप्लीट की है तो उन लोगों को मैं यहाँ पे सजेस्ट नहीं करूँगा, क्योंकि उनके पास में काफ़ी टाइम है अभी और वो यहाँ पे एसबीआई क्लरिकल का वेट कर सकते हैं और उस पर फोकस फुल टाइम कर सकते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स, और आप हमारे चैनल DiGi IndiA को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह जो भी वैकेंसी आएगी उसके बारे में हम आपको जल्द से जल्द सबसे पहले आपको सारी इन्फॉर्मेशन उसके बारे में प्रोवाइड करेंगे।